Hello Boss, जैसा कि आप जानते हैं कि excel जो है एक ऑटोमेटिक कैलकुलेशन के लिए और डाटा को मैनेज करने के लिए एक बेहतरीन सॉफ्टवेयर है, जिसमें सर हम अलग-अलग काम और excel में फार्मूला को जाना करते हैं। जब भी सर हमें excel में एरर से सामना होता है तो हमारा दिमाग और समय दोनों खराब हो जाता है। लेकिन सर अब और नहीं, excel में जितने भी तरह के एरर होते हैं सारा एरर को आपको पहचानने के लिए, साथ में उसको सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में डिटेल में आपको बताने वाले हैं। आपको बस सर इस वीडियो को पूरा देखना है, अगर अच्छा लगे तो लाइक करना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूं मिलन और computerzee9 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि सर अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, आपके सामने लिस्ट ऑफ एरर है, जिन्हें हम लोग जो है एक एक करके आगे डिटेल में समझने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहला एरर को देखते हैं। सबसे पहला है सर आपका num एरर। यह एरर सर आपको तब शो होगा जब आप किसी भी आर्गूमेंट जो है आपका वो इनवैलिड होगा, तो आपको यह शो होगा। जैसा कि सर अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये अभी आपके सामने कुछ नंबर टाइप किए हुए हैं। इस नंबर पे अभी हमें जो है फार्मूला लगाते हैं और इसमें से फाइंड करना है लार्ज नंबर, ठीक है। यहाँ से एरे को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से कोमा लेते हैं और सबसे लार्ज फाइंड करना है तो यहाँ पे वन प्रेस करेंगे और ब्रैकेट को बंद करके एंटर करेंगे। सबसे लार्जेस्ट नंबर आपका टॉप में यानी वन प्लेस पे आपका क्या है, 600 है। इस फार्मूला में सर थोड़ा सा एडिट करते हैं। एडिट करने के बाद आपको पता चलेगा ये num एरर क्यों शो होता है। अभी जैसा कि सर अभी आप देख पा रहे हैं आपका, अ, टोटल सेल जो है 6 सेल में आपका डाटा है, लेकिन हमें यहाँ पे फाइंड करना है टेंथ लार्जेस्ट कौन सा है। तो एक्चुअल में आपको पता है कि इसमें आप टोटल डाटा आपका 6 सेल में ही फिल है। अगर आप 10 लार्जेस्ट फाउंड करोगे तो ये आपका नहीं आने वाला है। तो यहाँ पे एंटर करते हैं और तभी आपको ये शो होगा num एरर करके, ठीक है। इसको सर एक दूसरे एग्जांपल से समझते हैं। 25 का स्क्वायर रूट क्या होता है। सबसे पहले स्क्वायर निकालते हैं, एस क्यू आर टी, और यहाँ से नंबर को सिलेक्ट करके और सिंपली यहाँ से ब्रैकेट बंद करके एंटर करते हैं। तो आपको अच्छे से पता है 25 स्क्वायर रूट कितना होता है, 5। वहीं सर अगर आपका नंबर माइनस में हो तो माइनस ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर निकालते हैं। इसके लिए भी सिंपल से यहाँ से इक्वल टू करते हैं और S Q R T type करके यहाँ से इस नंबर को सिलेक्ट करके यहाँ से ब्रैकेट बंद करके एंटर करते हैं। तो सर आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये आपका जो है नेगेटिव वाला का स्क्वायर रूट डाल पा रहा है, ठीक है, जो कि संभव नहीं है क्योंकि किसी भी संख्या का स्क्वायर रूट हमेशा पॉजिटिव होना है।
तो नेक्स्ट जो है सर आपका रेफरेंस एरर। आपको बता दें कि रेफरेंस एरर आपको तब शो होगा जब आप गलती से सेल को डिलीट कर दोगे जिस सेल में आपने फॉर्मूला को अप्लाई किया होगा। जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ से इक्वल टू करते हैं, इक्वल टू करने के बाद यहाँ से प्लस कर लेते हैं, यहाँ से एंटर करते हैं। तो आपको यहाँ पे अभी तो आपको सर यहाँ पे टोटल 80 दिख रहा है, लेकिन यहाँ से अगर मैं इस सेल को डिलीट कर देता हूँ, यहाँ से आता हूँ डिलीट में और यहाँ से डिलीट, अ, सीट रो पे क्लिक करता हूँ, तो सर जैसा ही आप क्लिक करोगे आपको यहाँ पे शो होने वाला है रेफरेंस एरर। यह एरर सर आपको तब शो होगा जब आप गलती से सेल को डिलीट कर दिए हो जिसे आपने फार्मूला में यूज किया होगा। तो नेक्स्ट है सर वैल्यू एरर। यह एरर तब आता है जब हम किसी फंक्शन या फिर फार्मूला के लिए गलत डाटा का टाइप यूज़ कर लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं कुछ नंबर को टाइप करता हूँ। जैसा कि सर अभी हमने यहाँ पे कुछ नंबर लिया है, इस सारे सेल को हम यहाँ पे ऐड करेंगे। जब ऐड करेंगे तो आपको यहाँ पे क्या रिजल्ट शो होगा वो आप यहाँ पे देखो। तो अभी आप जैसे देख पा रहे हो ये सिंपली जब हमने ऐड किया तो यहाँ पे ऐड शो हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये सारे नंबर हैं। लेकिन सर यहाँ से अगर किसी में किसी एक सेल में से भी अगर नंबर को हटा के यहाँ पे कोई टेक्स्ट टाइप कर लिया जाता है, जैसे मैं यहाँ पे ए टेक्स्ट टाइप करके और एंटर करता हूँ, आप यहाँ पे सर क्लियरली देख पा रहे हो आपको यहाँ पे वैल्यू एरर शो होने वाला है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपने आर्गूमेंट जो है रॉन्ग टाइप किया है। आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि आप जो है सिर्फ और सिर्फ नंबर को ऐड कर सकते हो, ना कि टेक्स्ट को, लेटर को। ठीक है, आई होप कि सर आपको यहाँ तक का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सर आपका हैच एरर। यह एरर सर आपको तब शो होगा जब आपका वैल्यू जो है वो फिट नहीं रहेगा सेल में। जैसा कि सर अभी आप देख पा रहे हो पे हमने यहाँ पे नंबर लिया है, इस नंबर का अगर सेल का स्पेस को अगर कम किया जाए तो आपको यहाँ पे देखिए हैच करके शो हो पा रहा है। ऐसा इसलिए शो होता है क्योंकि आपका जो है यहाँ पे वैल्यू जो है ज़्यादा है और ये फिट नहीं कर पा रहा है सेल में। तो इसको फिट करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पे सेल के सबसे ऊपर में जाना है और यहाँ से डबल क्लिक करना है, तो ये आपका सेल फिट हो चुका है। इस तरीके का सर आपको एरर दिखेगा तो आपको एक बार में समझ जाना है कि ये आपका जो है सेल का साइज स्मॉल है और डाटा आपका लार्ज है। Got it? जैसा कि सर हमने यहाँ पे कुछ सेल में जो है यहाँ, यहाँ पे नंबर को टाइप किया है, इस नंबर को यहाँ से मैं सम करता हूँ, इक्वल टू करूँगा, इक्वल टू करने के बाद यहाँ से सम फार्मूला लगाते हैं, टैब दबाते हैं। ठीक है, सेल एड्रेस आपको टाइप करना है, सेल एड्रेस टाइप करते हैं यहाँ से।
बी थ्री और यहाँ से आपको पता होना चाहिए कि दो सेल के बीच में आपको कॉलन लेना पड़ता है वो फार्मूला को एग्जैक्ट दिखाने के लिए, लेकिन मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, स्पेस ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक स्पेस लिया और फिर से जो लास्ट सेल है हमारा बी टेन, तो यहाँ से बी टेन लेता हूँ, आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और सर यहाँ से ब्रैकेट को बंद करते हैं और यहाँ से एंटर करते हैं तो आपको यहाँ पे शो हो पा रहा है ये आपका नल एरर। यहाँ पर सर हमसे बस एक ही गलती हुआ है कि हमने यहाँ पे फॉर्मूला में स्पेशल करेक्टर को यूज़ नहीं किया है। स्पेशल करेक्टर की जगह यहाँ पे हमने स्पेस ले लिया है। आपको पता होना चाहिए कि आपको दो सेल के बीच में फॉर्मूला जब भी अप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पे कॉलन को लेना पड़ता है। तो यहाँ से कॉलन को लेते हैं और यहाँ से सिंपली एंटर करते हैं। एंटर करने से ही आपको यहाँ पे रिजल्ट शो हो पा रहा है, ये आपका टोटल आ चुका है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि नल एरर आपको शो होता है जब आप स्पेशल करेक्टर को यूज़ नहीं करते हो। तो सर आगे बढ़ते हैं, name error, इसे समझते हैं। name error जो कि नेम नॉट रिकॉग्नाइज, नेम को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ से कुछ नंबर को टाइप कर लेना है। यहाँ से मैं टाइप कर लेता हूँ। यहाँ से फिर से मैं यहाँ से फार्मूला अप्लाई करूँगा सम का। आप सोच रहे होंगे बार बार सम का क्यों अप्लाई किया जा रहा है। मैं बार बार जो है यहाँ पे सम फार्मूला को इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि जो बिगिनर्स रहते हैं साथ ही जो एडवांस भी सीखे हुए रहते हैं उसको जो है समझने में काफ़ी आसान होता है, ठीक है। तो यहाँ से टाइप करते हैं सम, ठीक है। यहाँ पे सर आप जब सम टाइप करोगे, सम टाइप करके इसे अगर ऐड करोगे तो ये आपको एक बारी में आपको यहाँ पे रिजल्ट शो कर देगा। कर दिया। हम गलती क्या कर देते हैं, यहाँ पे सम में जो है फॉर्मूला का नेम ही गलत टाइप कर देते हैं। जैसे एस यू एम सम होता है, हम एस एम टाइप करके यहाँ से एंटर करेंगे तो आपको सर यहाँ पे दिखेगा, आपको यहाँ पे दिखेगा कि आपने फॉर्मूला का नेम ही गलत टाइप कर दिया है। नेम एरर का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ तक सर आपने कुल छः एरर को समझ लिया है। तो सर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो है आपका डिवीजन एरर यानी डिव एरर। ये एरर सर आपको तब शो होगा जब आप जो है किसी भी नंबर को जीरो से डिवाइड करोगे। आपके सामने हंड्रेड है और इसे आप जो जीरो से डिवाइड करोगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ से फॉर्मूला अप्लाई करते हैं इक्वल टू और यहाँ से हंड्रेड और यहाँ से डिवाइड का सिंबल लेते हैं और यहाँ से जीरो से जीरो से इसे डिवाइड कर देते हैं। जैसे ही सर आप यहाँ से एंटर प्रेस करोगे तो आपको यहाँ पे शो होने वाला है डिवाइड एरर। तो आपको पता होना चाहिए कि आप जो है किसी भी नंबर में जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते हो, करोगे तो आपको यहाँ पे एरर शो होने वाला है, ठीक है। आई होप कि आपका ये डिवीज़न एरर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है सर आपका N A error. N A error में सर आपका ये होने वाला है कि आपका जो डाटा रहेगा उसमें आप जो है सर्च करोगे जो कि आपका प्रेजेंट नहीं रहेगा, तो तभी आपको एन ए एरर शो होने वाला है। जैसा कि सर अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे आईडी नंबर है। इस आईडी के बिहाफ पे अगर हम सर्च करेंगे तो हमें एग्जैक्टली मिल जाएगा। यहाँ पे आपका 505 से लेके 516 तक है। यहाँ से हम कोई भी आईडी नंबर चूज़ करते हैं, जैसे 515 लेते हैं और यहाँ से एंटर करते हैं तो आपको यहाँ पे शो हो पा रहा है 515 में जो कि आपका प्रीति सिंह करके है।
यहाँ पे जो भी आप सर्च कर रहे हो वो आपका मिल रहा है, वो आपका मैच कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे सर अगर हम सर्च करते हैं आईडी नंबर 500 और एंटर करते हैं तो आपको यहाँ पे शो होने वाला है not available, not available, not available. ऐसा इसलिए शो हो रहा है सर क्योंकि आपका आईडी नंबर 500 अवेलेबल ही नहीं है, तो आपको ये शो कहाँ से करेगा, ठीक है। तो आई होप कि दोस्तों आप जो है excel में ये 8 एरर को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। ये सारे एरर को अगर आप देख के पहचानने लगो, सॉल्व करने लगो, तो आप जो है excel में ज़रूर एक्सपर्ट की कैटेगरी में आ जाओगे, ठीक है। यह वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहने वाला है। अगर यह वीडियो सर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। इसी तरीके का वीडियो आपको इस चैनल पे लगातार मिलते रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मस्त रहें और व्यस्त रहें।